So hello and good evening, Radhe Radhe आप सभी को। आज मैं बताने वाला हूँ आपकी लोअर बैक में जो पेन है उसके लिए कुछ ड्रिल्स जो आप सुबह एज एन मॉर्निंग रूटीन में उस चीज़ को डाल सकते हो। तो वीडियो को बहुत लंबा ना खींचते हुए सीधा स्टार्ट करते हैं।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपके कुछ भी डाउट है, कुछ भी आपको इंजरी है, कुछ भी सवाल है तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में डाल देना। तो चलिए अपने रिहैब की तरफ।
तो सबसे पहले डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं अपनी पहली ड्रिल से। आप इस तरह से बैठोगे ज़मीन पे या फिर कहीं भी प्लेन फ्लैट सरफेस पे, इस तरह से बैठ के पैर आपका 90 90 डिग्री होगा दोनों साइड से, ठीक है। अब आपको सीधे हाथ करके अब आपको पहले ये पैर को देखना, इसमें आपको बहुत ज़्यादा झुकना या बहुत ज़्यादा पीछे नहीं जाना, इसी न्यूट्रल स्पाइन में। अब आप इस पैर को पहले उठाओगे, ठीक है, इस साइड आप दूसरी साइड शिफ्ट हो जाओगे, ठीक है। फिर सेम चीज पहले स्लो कंट्रोल्ड मोशन में इस पैर को उठाओगे। जब इस पैर को उठाओगे ये वाला पैर उठेगा नहीं आपका, ठीक है, पूरा लाके जब इसकी एंड रेंज फील होने लग जाएगी आपको, उसके बाद वो वाला पैर उठेगा आपका और यहाँ से आप फिर ऐसे आओगे। ये कर सकते हो आप 20 से 22 सेट। सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग हो सकता है स्टिफनेस के चलते पेन हो तो उससे बहुत रिलीफ मिलेगा एंड इससे आपका नी का पेन एंड आपका हिप का पेन दोनों ही साथ में कम हो जाएंगे अगर स्टिफनेस का पेन है या मोबिलिटी के चलते पेन है तो। अब स्टार्ट करते हैं आपकी दूसरी ड्रिल। अब सबसे पहले इस तरह से आओगे, ठीक है, पीछे वाला पैर स्ट्रेट, आगे वाला पैर अगेन 90 डिग्री पे, तो इसमें पीछे वाला पैर स्ट्रेट रहेगा, ठीक है। आप ऐसे आओगे और अपने हाथ से प्रेशर कंट्रोल कर सकते हो, क्योंकि जब आप बिल्कुल स्ट्रेट होगे तो आपके यहाँ पे थोड़ा पेन आ सकता है, तो उस पेन को प्रेशर टाइम के साथ दोगे, क्योंकि सडनली अभी स्टिफ है, एकदम से लोड डाल दोगे पेन बढ़ सकता है। तो कंट्रोल मोशन में आप होल्ड करोगे, इसमें इसमें स्ट्रेच आएगा आपके ग्लूट के ऊपर, जोन सी साइड का ग्लूट है। आ, इस तरह से दिखाता हूँ, ज्यादा अच्छे से आपको समझ आएगा। आप ऐसे आओगे, पीछे वाला पैर ये 90 डिग्री सेम जो जस्ट बताया था, इस तरह से। अब यहाँ पे आपको अच्छा खासा स्ट्रेच फील होगा और डीप हिप सॉकेट में आपको रिस्ट्रिक्शन फील होगी, तो वो आपके टाइम के साथ साथ ठीक होगी। आप इस तरह से आओगे, अपने ग्लूट को यहाँ से ढीला छोड़ना है, डीप ब्रेथ के साथ कर सकते हो ये, जैसे अभी अब जैसे छोड़ा, थोड़ा सा मैंने अपना पेल्विक पीछे की तरफ टिल्ट करा, तो आपको स्पेसिफिक जॉइंट में आपको थोड़ी रेंज खुलती हुई फील होगी अगर आप उस लेवल पे आप अपने आप को कंट्रोल कर पाते हो। कि अगर ये न्यूबी है तो हो सकता है उनको सिर्फ पेन फील होगा, बट जैसे जैसे आप एथलीट और मतलब एक पर्टिकुलर गेम में आने लग जाओगे तो आपको जॉइंट टू जॉइंट आपको फील होने लग जाएगा कि आपके साथ हो क्या रहा है, ठीक है। अब आप इस तरह से आओगे, सांस छोड़ोगे, सांस आपको यहाँ से मतलब ये एरिया आपको लूज करना है, उसके बाद आप 90 सेकंड का होल्ड करोगे, ठीक है। इसके दो से तीन सेट कर सकते हो। सुबह सुबह की बता रहा हूँ ये मैं। एंड एक बार कर लोगे पूरा दिन बहुत अच्छा चला जाएगा, फिर शाम को आके एक बार कर सकते हो। हार्डली 10 से 15 मिनट की mobility है ये। एंड आपका सिर्फ ये 10 से 15 मिनट आपके लिए बहुत हो जाएंगे आपको पेन फ्री घुमाने के लिए, and you will feel extra range of motion and आपको फ्री फील होएगा डेली लाइफ एक्टिविटी में भी, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारी, आप नेक्स्ट क्या कर सकते हो, आप इस तरह से नी अपने हिप सॉकेट से बाहर की तरफ खोल लें, थोड़ा सा इस साइड से दिखाता हूँ, ठीक है। इस तरह से जैसे आपका हिप सॉकेट सामने है, थोड़ा सा बाहर की तरफ खोल लें, ठीक है। अब आप ऐसे आओगे और अपने हिप को पीछे की तरफ आप लेके जाओगे कंट्रोल्ड, ठीक है। जहाँ पे पेन स्टार्ट होने लग जाएगा वहां पे आपको होल्ड करना है, फिर से वापस आओगे। अब बियॉन्ड द पेन नहीं लेके जाना है, हो सकता है उसके चलते आपकी कुछ इम्पिंजमेंट स्टार्ट हो जाए, तो अभी वो सब नहीं करना, बहुत बेसिक लेवल पे स्टार्ट करना है। आपको किसी भी इस mobility ड्रिल में जल्दी जल्दी या खत्म करने की कोशिश नहीं करना है कि फटाफट मैं चीज खत्म कर दूं, ठीक है। सेम चीज इसके भी आप 15 से 20 रैप लगा सकते हो, एक से दो सेट आपके बहुत होंगे, ठीक है। और टाइम के साथ साथ स्लाइडली रेंज खोलते चले जाना। एंड अगर पेन फ्री हो रहा है तो, अगर पेन फ्री नहीं है इनके साथ है तो आप अभी जिस नॉर्मल पोस्चर में है आप वहीं रखोगे, क्योंकि ये एक प्रोग्रेसिव एक्सरसाइजेज है जो आपको टाइम के साथ साथ इसमें mobility थोड़ी एक्स्ट्रा फील होगी एंड आपका जो बैक का पेन है, नी का पेन है और ग्लूट का पेन है टाइम के साथ साथ कम होगा। आपको ओवर द नाइट आपको कुछ भी फील नहीं होगा। हाँ, आपको थोड़ी सी डेली लाइफ एक्टिविटी में रेंज थोड़ी अच्छी मिल जाएगी। एंड अब आती है हमारी अगली ड्रिल। आप क्या कर सकते हो, आप इस तरह से बैठे, ठीक है, पैर अपने पास लिया, अब आप इसे हाथों से धक्का दोगे दोनों साइड। ये बेसिकली हम ग्रोइंग स्ट्रेच कर रहे हैं, ठीक है। दोनों साइड धक्का दोगे, अगर ऐसे में आपका पैर ऊपर आता है तो ऐसे दे सकते हो, अगर ऑलरेडी नीचे है तो आप स्लाइडली प्रेशर लगा के आप ऐसे दोगे, ठीक है। ये इस पे होल्ड रहेगा आपके 30-40 सेकंड का। अगर पेन फ्री आता है तो, अगर पेन आ रहा है तो ये एक्सरसाइज दोबारा आपके लिए नहीं है। एंड नेक्स्ट है हमारी, इस तरह से लेटोगे, ये स्पेसिफिक लोअर बैक के लिए, अगर लोअर बैक में पेन है तो इस तरह से लेटोगे, एक नहीं इस तरह से ऊपर, अपने दोनों हाथ अपनी लोअर बैक के नीचे लगाने हैं आपको इस तरह से। अब आपको फील करना है कि आपका पूरी स्पाइन आपकी बैक अपने दोनों हाथों को, आपके दोनों हाथों को प्रेस कर रही है नीचे की तरफ, इसमें आर्क नहीं बनना चाहिए, ठीक है। आप ऐसे आओगे, अब सांस बाहर की तरफ छोड़नी है, होल्ड करोगे, फिर दोबारा एक बार सांस बाहर की तरफ छोड़ के और एक बार ब्रेस करके, दोनों तरफ से करनी है आपको, ठीक है। अब दोबारा ब्रेस करो, फिर छोड़ोगे। एंड सेम चीज आप ये दोनों चीज करोगे, इसका आप चार से पांच सेट कर सकते हो। एंड आपकी एक्सरसाइज की जो ड्रिल है, मतलब ये कितनी बार करना है साइड टू साइड, ये आठ से नौ बार बहुत होगा। जाहिर सी बात है टाइम के साथ साथ इसके आप रैप, टाइम और सेट तीनों चीज आप टाइम के साथ साथ बढ़ा सकते हो। एंड अगली ड्रिल है हमारी, आप इस तरह से आओगे, ठीक है, अपना हाथ अपने पेल्विक के ऊपर रखोगे एंड होल्ड करोगे, ठीक है, फिर छोड़ोगे, फिर से होल्ड करोगे, ब्रेस करके करना है ये, ताकि आपका लेटरल कोर ज़्यादा इंगेजमेंट फील करे। अगर आपकी ये भी शिकायत है कि आपका साइड कोर आपका इतना आपको सपोर्ट नहीं दे रहा, काइंड ऑफ इम्बेलेंस फील हो रहा है, तो उस केस में भी आपको बहुत हेल्प करेगा। एंड नेक्स्ट है आपकी, बहुत सारी बता रहा हूँ इसलिए ताकि आप लोग थोड़ा <clears throat> बेटर चीज़ों को समझ सको एंड कर सको। आप इस तरह से आओगे, ठीक है, आपकी स्पाइन बहुत ज़्यादा एक्सटेंड या फ्लेक्स पोस्चर में नहीं आएगी, जैसे आपने नॉर्मल पोस्चर में रखा है, न्यूट्रल स्पाइन। आप पैर उठाओगे, टैप करोगे अपने थंब से, फिर आप सामने की तरफ होल्ड करोगे। इसमें पैर बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा और बहुत ज़्यादा नीचे भी नहीं रहेगा। एंड आपकी स्पाइन जो आपने शुरू में मेंटेन करी है आपको वहीं करना है और फिर होल्ड करोगे। इससे आप दस से बारह रैप होल्ड रहेगा दस सेकंड का, दो से तीन सेट कर सकते हो। एंड इसकी एक एडवांस ड्रिल है जो आप कर सकते हो, इस तरह से ही आओगे आप, ठीक है। अब इसमें नी लिफ्ट कर जाएंगे, ठीक है। अब जैसे पहले हमने नी नीचे टच करा के किया था, अब अगली है हमारी नी लिफ्ट कर जाएंगी, ठीक है। अब सेम एक अल्टरनेट लेग और अल्टरनेट हैंड आपको लिफ्ट करना है, इस तरह से आए, ठीक है। अब इसमें सेम न्यूट्रल स्पाइन प्रेस करोगे और सामने अपने आप को होल्ड करोगे। ये थोड़ी सी डिफिकल्ट करेंगी आपको, बट ये टाइम के साथ साथ प्रोग्रेसिवली आपको काम करना है। अभी आपको नी जमीन पे टच रख के करना है, एक हाथ और एक पैर, अल्टरनेट हैंड और अल्टरनेट हैंड, आपको अल्टरनेट हैंड और अल्टरनेट लेग आपको सीधा हाथ सामने रख के होल्ड करना है बस। तो ये थी आज की ड्रिल्स। अब बात कर लेते हैं कि ये एक्चुअली आपको होता कि लाइफ एक्टिविटी में हो सकता है
कि आपका बहुत ज़्यादा बैठने का काम हो तो stiffness के चलते हो सकते हैं, डिस्क बल्ज या हर्निएशन के चलते हो सकते हैं, आपको कुछ मेडिकल कंडीशन हो सकती है, कुछ एक्सीडेंट्स के चलते हो सकता है, कुछ आपको मसल ओवर यूजिंग के चलते हो सकता है, मसल फटीग के चलते हो सकता है, वीकनेस के चलते हो सकता है, आपकी हिप की मोबिलिटी की कमी की वजह से हो सकता है, आपकी थोरेसिक की मोबिलिटी की कमी की वजह से हो सकता है। मतलब इसमें अगर मैं इन सबको एक जगह करके डाल दूं, आपको अपनी डेली लाइफ एक्टिविटी में थोड़ी मूवमेंट ऐड करनी पड़ेगी। अगर आप ऑलरेडी एथलीट हो तो भी आपको ये मूवमेंट ऐड करनी पड़ेगी ताकि आपकी जो भी एक्टिविटी है, जो भी आपका गेम है, पावर लिफ्टिंग हो या आप कोई भी गेम खेल रहे हो, आपकी हिप की मोबिलिटी बहुत जरूरी है। एंड मोबिलिटी के साथ साथ आपको हिप की स्टेबिलिटी पे भी ध्यान देना पड़ेगा। उसकी वीडियो मैं फिर कभी बना दूंगा, आप नीचे मुझे कमेंट में डाल देना कि आपको वो चाहिए या नहीं, ठीक है। तो ये था हमारा आज का छोटा सा सेशन, बहुत जल्दी खत्म हो गया। एंड अगर आपकी कोई डाउट है, कुछ इंजरी है, किसी चीज़ के बारे में पूछना चाहते हो, नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। सीधा मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।